हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। मैं हूं अनुज और आज मैं फिर से एक और वोकैब का सेशन आपके सामने लेकर आया हूं। दोस्तों, आपका प्यार देखकर मुझे बहुत खुशी मिल रही है, आपके कमेंट्स पढ़ के आप इतना प्यार दे रहे हैं। देखिए, अगर ऐसे अपना प्यार दीजिए मुझे और मैं आपको ऐसे मस्त मस्त पढ़ कर आता रहूँगा, है ना। और ये जो वर्ड्स है ना, बिल्कुल Airforce की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसी लेवल के वर्ड हम लेके चल रहे हैं Airforce और Navy के दोनों के, क्योंकि सेम होता है दोनों का जो कोर्स सिलेबस होता है, तो उस हिसाब से हम इन वर्ड्स को लेके चल रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है उस हिसाब से, तो आप इन्हें याद कीजिए, बस याद करने पर ध्यान दीजिए। ये ध्यान मत दीजिए कि ये आएगा नहीं आएगा, आएगा गारंटी के साथ आएगा बिल्कुल। इसमें से ही वर्ड्स आए, वर्ड्स रिपीट होंगे, इसमें से होते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल रिपीटेड वर्ड्स हैं जितने भी हैं, है ना। तो चलिए आज का हम सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला वर्ड है क्वैफ। क्वैफ मतलब होता है धीरे धीरे किसी चीज़ को पीना या निगलना, है ना। तो इस वर्ड को हमने किससे रिलेट किया है? इस वर्ड को हमने रिलेट किया है कैटरीना कैफ से। देखिए, जैसे आप फोटो में देख रहे हैं कि कैटरीना कैफ ये जो स्लाइस है इसे धीरे धीरे पी रही है। एक ऐड भी आता है स्लाइस का जिसमें कैटरीना कैफ पीती हैं स्लाइस को, तो हमने उसी से रिलेट किया है। आप देख रहे हैं कि कैफ और क्वैफ आपस में रिलेट करते हैं, तो हमने इस वजह से कैटरीना कैफ को इसमें इसका लिंक वर्ड बनाया है। तो आप देख रहे हैं जैसे कि ट्रिक में कि कैटरीना कैफ एक ऐड में फ्रूटी को धीरे धीरे पी रही हैं, मतलब क्या कर रही हैं, क्वैफ कर रही हैं, है ना। I hope आपको ये वर्ड समझ में आ गया होगा। अगला वर्ड है हमारा, अगला वर्ड है हमारा बकलेनियन। बकलेनियन मतलब होता है शराबी, ड्रंकार्ड, है ना। तो इसे जो हमने जो रिलेट किया है, इसे हमने रिलेट किया है शराबी मूवी से। शराबी मूवी सबने देखी होगी जिसमें अमिताभ बच्चन ने रोल किया है। और आपको वर्ड में क्या दिख रहा है? बच्चन दिख रहा है ना आपको वर्ड में? हाँ, सबको देख गया होगा, मुझे पता है। बच्चन दिख रहा है, तो हमने इसी से रिलेट कर दिया अमिताभ बच्चन जी से। तो अमिताभ बच्चन ने किस कौन सी मूवी में रोल किया था? अमिताभ बच्चन ने शराबी मूवी में काम किया था, है ना। तो इसी से याद हो जाएगा, बकलेनियन मतलब क्या होता है? ड्रंकार्ड, शराबी, है ना। I hope आपको ये वर्ड भी समझ में आ गया होगा। हमारा अगला वर्ड है, बहुत मस्त वर्ड है और इम्पोर्टेंट वर्ड है, मोस्ट इंपोर्टेंट वर्ड है, लेसिट्यूड। लेसिट्यूड मतलब होता है लेजीनेस, सुस्ती, है ना। और तोड़फोड़ भी इसका एक वर्ड होता है, तोड़फोड़, T O R P H O R, है ना। ये भी इसके इसका एक वर्ड होता है। वैसे लेजीनेस ही आप याद कीजिए, क्योंकि उसे जो ये वो जो मैंने वर्ड बोला है तोड़फोड़, इसे भी हम ट्रिक से करेंगे। एक वर्ड होता है इसका लिस्टलेस भी एक वर्ड होता है, तो हम ये इसके तीन चार वर्ड करेंगे हम सुस्ती के, जिससे कि याद रहेंगे वर्ड, है ना। तीन चार वर्ड हम एक चीज़ के तीन चार वर्ड करेंगे बिल्कुल। तो लेसिट्यूड मतलब क्या होता है? लेजीनेस, सुस्ती। तो इसकी जो ट्रिक है, इसकी ट्रिक है लस्सी पीकर लेसिट्यूड आती है, सुस्ती आती है। देखिए, ऐसा होता है कि गर्मियों में जब आप लस्सी पी लेते हैं तो क्या होता है, आपको सुस्ती सी आने लगती है, नींद सी आने लगती है। तो हमने उसी से इस वर्ड को रिलेट कर दिया लस्सी से, कि लस्सी पी के क्या आती है, लेसिट्यूड आती है। जैसे कि इमेज में देख रहे हैं कि लस्सी, ये बंदा जो है लस्सी पिला रहा है सबको, तो ल, ल, लस्सी पी के क्या आती है, लेसिट्यूड आती है, सुस्ती आती है, है ना। I hope आपको ये वर्ड समझ में आ गया होगा।
अगला वर्ड है हमारा गेल। गेल मतलब होता है स्ट्रॉम, तूफान, है ना। तो इस वर्ड को हमने किससे रिलेट किया है? क्रिस गेल से। क्रिस गेल को सब जानते हैं और बहुत बेहतरीन क्रिकेटर है। जिस टाइम वो खेलते हैं ना तो सच में स्ट्रॉम आ जाता है, सच में तूफान आ जाता है, सबको पता है। इतनी छक्कों की बरसात करते हैं, तूफान ही आ जाता है। तो हमने उसे रिलेट किया इस वर्ड को कि क्रिस गेल से छक्कों का क्या आता है? स्ट्रॉम आता है, तूफान आता है। तो उसी से इसे रिलेट कर लेंगे। इसे इतना समझाने की जरूरत नहीं है, आसान वर्ड है गेल, स्ट्रॉम होता है गेल मतलब, है ना, तूफान। चलिए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। अगला वर्ड है हमारा सेंटीमोनियस। सेंटीमोनियस मतलब क्या होता है? पाखंडी। पाखंडी। इस तो हमने इस वर्ड को किससे रिलेट किया है? लिंक वर्ड क्या है? आपको इस वर्ड में दिख रहा होगा संत और मुनि। संत और मुनि क्या होते हैं? आजकल का क्या हो रहा है कि लोगों ने ना धंधा बना लिया है संत और मुनि बन के, और संत और मुनि क्या है? वो पाखंडी है। तो पाखंडी बन पाखंडी लोग ना संत और मुनि बन के बैठे हुए हैं। तो इसी से हमने रिलेट किया है इसे कि आजकल के संत और मुनि क्या है? सेंटीमोनियस हैं, है ना। तो इसी से हमने रिलेट कर दिया। I hope आपको ये देखो वर्ड कितना बड़ा है, ज़्यादा कितना बड़ा वर्ड है ना, sanctimonious, S A N C T I M O N I O U S. आप इसे याद करेंगे ना तो सेंटीमोनियस सेंटीमोनियस आप ऐसे रटते रह जाओगे, कम से कम दस बार उसे रटोगे याद हो जाएगा, ठीक है। पाखंडी याद हो जाएगा आपको। दो दिन बाद क्या होगा? भूल जाओगे, क्या फ़ायदा होगा? कुछ फ़ायदा नहीं होगा। अब देखिए इतना बड़ा वर्ड है सेंटीमोनियस और हमने कितने आराम से इसे याद कर लिया कि संत और मुनि। संत और आजकल के संत और मुनि कैसे हैं? सेंटीमोनियस है। सेंटीमोनियस मतलब क्या होता है? पाखंडी होता है। हो गया ना आराम से याद, कितना बड़ा वर्ड। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही सारे वर्ड याद होंगे, है ना। तो चलिए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। अगला वर्ड है हमारा मैंगल। मैंगल मतलब होता है सैबोटेज, तहस नहस करना किसी चीज़ को, है ना। तो इसमें आपको क्या दिख रहा है मैंगल में? आपको मंगल दिख रहा है ना, मंगल पांडे। तो हमने इसे मंगल पांडे से रिलेट किया है कि मैंगल मंगल एक साथ रिलेट कर रहा है ना कि मंगल पांडे ने अंग्रेजों को क्या कर दिया था? मैंगल कर दिया था, तहस नहस कर दिया था, है ना, छक्के छुड़ा दिए थे उन लोगों के, अंग्रेजों के, सबको पता है मंगल पांडे ने। तो हमने उसी से रिलेट कर दिया कि मंगल पांडे ने अंग्रेजों को मैंगल कर दिया था। इसके भी हम दो तीन वर्ड करेंगे। हमारा अगला वर्ड क्या है? हमारा अगला वर्ड है करीन। करीन का मतलब होता है मटकना, और इस वर्ड को हमने किससे रिलेट किया है? करीना कपूर से। तो देखिए आपको दिख रहा है करीना और करीन आपस में दोनों रिलेट कर रहे हैं ना, हाँ रिलेट कर रहे हैं बिल्कुल। तो इसकी जो हमने ट्रिक बनाई है कि करीना बहुत अच्छा मटकती हैं, तो करीना बहुत अच्छा क्या करती हैं? करीन करती हैं। देखिए ये वर्ड Airforce के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है और Navy के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ इन्हें मिस मत करिएगा। सारे वर्ड्स एक नोटबुक में लिखिए, लिखने के बाद उन्हें एक बार रिवाइज़ कीजिए, है ना, एक बार अपने आप रिवाइज़ कीजिए। वैसे तो मैं रिवीजन यहाँ पे करा ही रहा हूँ, पर लेकिन आप खुद भी एक बार रिवाइज़ कीजिए और आप चुटकियों में आपको ये वर्ड याद हो जाएंगे और भूलोगे भी नहीं कभी, है ना। बस, और जब आपका कभी पेपर आए, उठाओ कॉपी, मारा दस मिनट में रिवीजन ख़त्म, किसी भी कह दो कि मेरे अब जब हम धीरे धीरे करेंगे ना, दस दस करके करेंगे तो एक महीने में करेंगे तो तीन सौ वोकैब हो जाते हैं। अगर हम एक महीने में करते हैं तो, तो तीन सौ वोकैब ना बहुत होते हैं, तीन सौ वोकैब ऐसे करेंगे तो अभी एग्जाम में कितना टाइम है, मार्च में एग्जाम होगा तो कम से कम तीन महीने लगा के चलो, तो तीन महीने में कितने वोकैब हो जाएंगे, तीन महीने में नौ सौ वोकैब हो जाएंगे, जो कि ना एग्जाम के लिए बहुत है, इनफ है। तो इसलिए टेंशन मत लो, हो जाएंगे। बस याद करो आप, ये ध्यान मत दो कि सर ये आएगा Airforce में या नहीं आएगा, आएगा पक्का आएगा, मैं कह रहा हूँ, मैं करा रहा हूँ, थोड़ा विश्वास रखो मुझ पर, ठीक है। चलिए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। अगला वर्ड है हमारा मेंडिकेंट। मेंडिकेंट मतलब क्या होता है, भिखारी, बैगर। तो इसे हमने किससे रिलेट किया, आपको मेंडिकेंट में दिख रहा होगा मंडी और कैंट, है ना। तो ऐसा देख, देखा होगा आपने कि आप मंडी से गुजरते हैं तो वहाँ पे भिखारी बैठे होते हैं, तो हमने इसी से रिलेट कर दिया। मंडी और कैंट में बहुत मेंडिकेंट दिखते हैं। मेंडिकेंट मतलब क्या होता है, भिखारी होता है, तो इसी से रिलेट कर दिया हमने। आसान वर्ड है ये, वर्ड आसान है और सारे ही वर्ड आसान है, ठीक है। हार्ड किसके लिए है, जो इन वर्ड को बिना ट्रिक से कर रहा है, सिर्फ रट रहा है, ये वर्ड उसके लिए हार्ड होंगे, ठीक है। आप कोई भी वर्ड आप एग्जाम करके देख लेना, करके देखा होगा आपने, कुछ वर्ड आपने आपसे पहले याद किए होंगे और आप, मैं गारंटी से कह सकता हूँ आपको वो याद भी नहीं होंगे, अभी भूल गए होंगे आप, क्योंकि उनके साथ कुछ चीज़ हमने लिंक नहीं की थी। अब यहाँ पे हम लिंक कर रहे हैं, जैसे मेंडिकेंट, मंडी और कैंट हमने लिंक कर दिया। मंडी और कैंट में क्या दिखते हैं, बहुत सारे भिखारी दिखते हैं, मेंडिकेंट दिखते हैं। तो आपको बिल्कुल लाइफ टाइम के लिए वर्ड याद हो गया बिल्कुल ये, है ना। तो इसलिए कहीं भी बात आए, कुछ भी बात हो रही हो भिखारियों के बारे में, तो बैगर यूज़ मत करना, मेंडिकेंट यूज़ करना। सब सोचेंगे कि अरे यार बंदे की नॉलेज कितनी अच्छी है, देखो भिखारी नहीं कह रहा, मेंडिकेंट कह रहा है। क्या पूछेगा भी आपसे वो कि मेंडिकेंट मतलब क्या होता है भाई, आप बताओगे मेंडिकेंट मतलब होता है भिखारी, तो सोचेगा अरे यार बड़ा इंटेलिजेंट बंदा है। तो आप इन वर्ड्स को डेली यूज़ में भी यूज़ करिए, कोशिश करिए कि आप इन्हें यूज़ करें, है ना। इससे आपको खुद का रिवीजन भी होगा और आपके माइंड में ये वर्ड्स बने रहेंगे। चलिए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। सेगेसियस। सेगेसियस मतलब होता है इंटेलिजेंट, इंपॉर्टेंट वर्ड है। तो हमने इसे किसी हमें हमने इसे जो रिलेट किया है, हमने रिलेट किया है इसे साग से। देखिए ऐसा होता है, हरी सब्जी खाने वाले बंदे ना कहते हैं कि हरी सब्जी खाया करो, आपका जो दिमाग तेज होगा उससे, लोग कहते हैं ना। तो हमने इसी से रिलेट कर दिया है कि साग खाने वाले लोग क्या होते हैं, सेगेसियस होते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं। तो भाई आप भी साग खाया करो, तो आप क्या हो जाओगे, अगर आप साग खाओगे तो सेगेसियस हो जाओगे, है ना। तो ऐसे ध्यान रखना इस वर्ड को। चलिए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। अगला वर्ड है हमारा सोनोरस। सोनोरस मतलब होता है स्वीट वॉइस, मधुर आवाज़। तो इस वर्ड को हमने किससे रिलेट किया है, सोनू निगम जी से। देखिए सोनू निगम जी की बहुत मीठी आवाज़ है, तो हमने उसी से रिलेट कर दिया है कि सोनू निगम की आवाज़ में क्या है, सोनोरस है। सोनोरस मतलब क्या होता है, स्वीट वॉइस, मतलब मधुर आवाज़, है ना।
उसी से हमने इसे रिलेट कर दिया। आप फोटो में भी देख रहे हैं सोनू निगम जी को। देखिए फोटो लगाने का पर्पस इतना है कि आप वर्ड को देखो और आपके सामने जब आप, आपके सामने जब वर्ड आए ना तो आपके सामने वही फोटो आ जानी चाहिए, जिससे कि आपका आ, मतलब ट्रिक आपको पूरी ध्यान आ जाएगी, है ना। ऐसे मैं ऐसा भी कर सकता था कि ये फोटो मैं लगाता नहीं, ये फोटो मैंने मैंने वीडियो की, की वीडियो अच्छी लगी इसलिए नहीं लगाई मैंने फोटो। फोटो लगाने का पर्पस इतना है कि जिससे कि आपके सामने जब भी वर्ड आए, फॉर एग्जांपल आपके सामने सोनोरस वर्ड आ गया और आपके सामने सोनोरस वर्ड आते हैं आपके सामने सोनू निगम की ये वाली इमेज आ जाएगी, तो आपको ध्यान आ जाएगा सोनू निगम की आवाज़ में क्या है, सोनोरस है, इससे ध्यान आ जाएगा। तो ये पर्पस है मेरा इमेज लगाने का, है ना। तो चलिए अब क्या करना है हमें, अब करना है हमें रिविजन। अब चलते हैं रिविजन की तरफ। तो हमने अभी वर्ड याद किया था सोनोरस। सोनोरस मतलब क्या होता है, स्वीट वॉइस। और किससे याद किया था हमने, सोनू निगम जी से। तो क्या थी इसकी ट्रिक कि सोनू निगम जी की आवाज़ में क्या है, सोनोरस है, है ना। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, स्वीट वॉइस। देखिए आप मेरे हिसाब से तो आपको क्या करना है कि आप एक बार वीडियो पॉज कीजिए रिवीजन के टाइम पे और आप एक बार अपना टेस्ट लीजिए कि आपको कितने वर्ड याद आ रहे हैं, और जितने वर्ड याद आ रहे हैं ना आपको तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, है ना। कम से कम आठ वर्ड तो आपको आएंगे ही आएंगे, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ। और मैंने बताया था जिस बंदे को दस वर्ड याद आ रहे हैं वो तो ब्रिलियंट है ही, उसका माइंड तो है ही ब्रिलियंट, है ना। तो कम से कम आठ वर्ड आपको आएंगे ही आएंगे, ठीक है। अगला वर्ड है जो हमने याद किया है सेंटीमोनियस। सेंटीमोनियस हमने किससे याद किया था, संत और मुनि, है ना। संत और मुनि, आजकल के संत और मुनि कैसे हैं, सेंटीमोनियस हैं। सेंटीमोनियस मतलब क्या बताया था, सेंटीमोनियस मतलब बताया था पाखंडी, है ना। याद आ रहा होगा सबको संत और मुनि से। तो सेंटीमोनियस मतलब क्या होता है, पाखंडी। I hope आपको सारे वर्ड याद आ रहे होंगे, मुझे पता है। अगला वर्ड है सेगेसियस। सेगेसियस हमने किससे रिलेट किया था, सेगेसियस हमने रिलेट किया था साग खाने वाले बड़े सेगेसियस होते हैं। सेगेसियस मतलब क्या होता है, इंटेलिजेंट। तो साग खाने वाले कौन होते हैं, सेगेसियस होते हैं, ना। तो साग खाओ सेगेसियस हो जाओ, सेगेसियस मतलब इंटेलिजेंट, है ना। और हमारा अगला वर्ड क्या है, अगला वर्ड हमने कौन सा याद किया था, ये क्या है, मैंगल। मैंगल मतलब क्या होता है, तहस नहस करना। और इसके साइड साइड में हमने एक वर्ड लिखा था सेबोटेज, उसका मतलब भी तहस नहस करना होता है, है ना। तो हमने किससे याद किया था ये, मंगल में आपको क्या दिख रहा है, मैंगल में आपको क्या दिख रहा है, मंगल, मंगल पांडे। तो मंगल पांडे ने अंग्रेजों को क्या कर दिया था, मैंगल कर दिया था, तहस नहस कर दिया था, है ना। और हमारा अगला वर्ड क्या है, हमारा अगला वर्ड है करीन। करीन मतलब क्या होता है, करीन मतलब होता है मटकना। और हमने इसे, हमने इसे किससे याद किया था, हमने या, याद किया था इसे करीना कपूर से। करीना कपूर कैसा क्या करती हैं, करीना कपूर करीन करती हैं, अच्छा करीन करती हैं मतलब अच्छा मटकती हैं ना, इसी से याद किया था। हमारा अगला वर्ड क्या है, हमारा अगला वर्ड है गेल। गेल मतलब क्या होता है, गेल मतलब होता है स्ट्रोम, तूफान, है ना। तो इसे हमने किससे याद किया था, चलो आप बताओ, सोचो सोचो। हाँ आपको ध्यान आ गया होगा, मुझे पता है, क्रिस गेल से हमने इसे याद किया था। क्रिस गेल जब खेलते हैं तो क्या आ जाता है, छक्कों का क्या आ जाता है, गेल आ जाता है, तूफान आ जाता है ना, याद आ गया होगा सबको। हमारा अगला वर्ड क्या है? हमारा अगला वर्ड है मेंडिकेंट। मेंडिकेंट मतलब होता है भिखारी, और इसे हमने कैसे याद किया था? मंडी और कैंट। हमने इसका लिंक वर्ड बनाया था मंडी और कैंट। और क्या लिखा था ट्रिक में? ट्रिक में लिखा था कि मंडी के आसपास जो बहुत ज़्यादा क्या दिखते हैं, मेंडिकेंट दिखते हैं, मतलब भिखारी दिखते हैं, है ना। और अगला हमारा वर्ड है क्वैफ। क्वैफ मतलब होता है किसी चीज़ को धीरे धीरे पीना या निगलना। तो इसे हमने कैसे याद किया था? इसे हमने याद किया था कैटरीना कैफ से। कैटरीना कैफ ये आपने देखा था एक इमेज में, वो क्या कर रही थी, स्लाइस को धीरे धीरे पी रही थी, है ना। तो ऐसी ही हमने उसे उससे रिलेट किया है, क्या कैफ और क्वैफ काफ़ी रिलेट कर रहा है। तो कैटरीना कैफ स्लाइस को क्वैफ कर रही हैं, धीरे धीरे पी रही हैं, है ना। तो दोस्तों मैं क्या सोच रहा था कि हम ना इसमें टेस्ट भी ऐड कर दें कि सैटरडे संडे पर, परमार सर या मैं कोई भी दोनों में से आपका टेस्ट ले लिया करेंगे। कि ऐसा करेंगे पाँच दिन तो हम वो कैब करेंगे दस दस, है ना, तो हमारे कितने वो कैब हो जाएंगे, पचास हो जाएंगे, क्योंकि रोज़ दस दस कर रहे हैं। और सैटरडे संडे क्या करेंगे, सैटरडे संडे में हम टेस्ट ले लिया करेंगे, सैटरडे वाले दिन पच्चीस और संडे वाले दिन पच्चीस, है ना। और उससे आप, आप भी अपना स्कोर देख पाओगे कि हमारे कितने याद आ रहे हैं, है ना, सब कुछ अच्छा रहेगा टेस्ट में। और अगर आप बताइए कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आ, टेस्ट वगैरह कैसा रहेगा, है ना। तो हमारा जो अगला वर्ड है बकलेनियन। बकलेनियन मतलब होता है शराबी, ड्रंकार्ड। तो इसे हमने किससे रिलेट किया था? इसे रिलेट किया था बच्चन जी से, है ना। बच्चन जी ने शराबी मूवी में क्या किया है, रोल प्ले किया है, तो उसी से हमने रिलेट कर दिया, है ना। बच्चन, आपको दिख रहा है वर्ड के अंदर बच्चन आ रहा है, तो उसी से हमने इसे रिलेट किया है। अगला हमारा वर्ड क्या है, लेसिट्यूड। लेसिट्यूड मतलब होता है सुस्ती, सुस्ती है ना। तो इसे हमने कैसे रिलेट किया था? इसे हमने रिलेट किया था लस्सी से, है ना। दोपहर के टाइम लस्सी पीने से क्या आती है, लेसिट्यूड आती है, मतलब सुस्ती आती है। दो वर्ड और बताए थे मैंने आपको इसके, तोड़फोड़ और एक और वर्ड था लिस्टलेस, जो कि हम आगे भी याद करेंगे, है ना। तो चलिए आज का सेशन यहीं पे ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे दस वर्ड के साथ। जय हिंद, जय भारत।